Assalamualaikum दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक एमआई का फ़ोन आया हुआ है जो कि 5A है। तो ये जो डिवाइस मेरे पास आया था दोस्तों वो वाटर डैमेज में आया था, यानी पानी इसमें जाने से ये जो डिवाइस है वो पूरा कंप्लीट डेड हो गया था। तो फिर मैंने इसको सर्विस किया, ठीक है। सर्विस करने के बाद इसमें जब मैंने देखा तो डिस्प्ले में इसमें लाइट नहीं आ रहा है। तो और वैसे भी दोस्तों मैं एक बात इस वीडियो के माध्यम से आपको कहना चाहूँगा कि अगर मानिए बाय the way कभी भी अगर आपके पास कोई भी डिवाइस आता है, आप देखिएगा ज़्यादातर की जो शॉर्टिंग होता है दोस्तों डिवाइस में वो लाइट सेक्शन ही शॉर्ट होता है, यानी लाइट का जो जगह होता है वो ही चीज़ ज़्यादा शॉर्ट होता है। तो हालांकि जो फोल्डर है मैंने उसे रिमूव कर लिया, ठीक है। रिमूव करने के बाद मैंने देखा लाइट में इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं था, हालांकि नीचे में भी पानी जाता है, जो डिस्प्ले का अपना जो लाइट का जो कनेक्शन होता है उस जगह में भी पानी जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा ये जो कनेक्टर है, देखिए सबसे साइड वाला आप देख सकते हैं, जो साइड में देखिए मैं आपको दिखाऊंगा चिमटा की मदद से या स्क्रू ड्राइवर की मदद से मैं आपको दिखा रहा हूँ इस जगह पे, ये देखिए बस ये लाइन मिस हो गया था। हालांकि ये अगर आपके पास माइक्रोस्कोप है तो उससे आपको तो पता चल जाएगा, लेकिन जिन भाइयों के पास नहीं है उन्हें शायद पता ना चले। तो फिर भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बस इतना ही गाइड करना चाह रहा हूँ दोस्तों, बस ये चीज़ मैं आपको गाइड करना चाहूँगा कि जब भी आपके पास आता है तो ज़्यादा आप लाइट सेक्शन को भी देखिए, जो लाइट का जो जगह होता है, हालांकि ये 5A है, आपके पास हो सकता है 6A आए या तो फिर कोई भी अदर्स Xiaomi का डिवाइस आता है या किसी भी अदर्स मॉडल का आता है या किसी भी अदर्स कंपनी का आता है, तो लाइट सेक्शन को आप ज़रूर चेक कीजिएगा, क्योंकि वो जगह ही मेरे हिसाब से दोस्तों, मैंने पर्सनली मैं खुद का एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि मेरे पास जो भी डिवाइस आता है तो मैं लाइट सेक्शन को सबसे ज़्यादा चेक करता हूँ, क्योंकि पानी जाने से लाइट का जो जगह होता है, लाइट का जो कनेक्टर जो होता है या लाइट का जो जो भी कनेक्शन होता है उस जगह में सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है। तो बस मैं इस वीडियो के माध्यम से इतना ही आपको गाइड करना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपके पास आता है कोई भी फ़ोन आता है तो लाइट का जो जगह है उसे ज़रूर आप चेक करें, ठीक है। जो लाइट का कनेक्टर होता है या तो फिर लाइट का जो पत्ता होता है जो आपका एलसीडी के पास लगा रहता है लाइट का, उस चीज़ को आप ज़रूर चेक करें, क्योंकि लाइट सबसे ज़्यादा फॉल्ट आता है, ठीक है। अगर मानिए नॉर्मल सी बात है, अगर कोई डिवाइस आपके पास आता है वाटर डैमेज में, आप उसको सर्विस करते हैं, सर्विस करने के बाद से आप देख रहे हैं कि वो डिवाइस ऑन नहीं हो रहा, हालांकि वो ऑन हो रहा है, एक बार पीसी से भी आप उसको कनेक्ट करके देख लीजिए। ये भी एक मैं आपको बात बता देना चाहूँगा इस वीडियो के माध्यम से, अगर आपके पास कोई भी डिवाइस आता है, आपने उसे सर्विस किया अच्छा से वाटर डैमेज में, ठीक है, ऑन हो गया तो अच्छी बात है। अगर मानिए ऑन नहीं होता, आपको लग रहा है कि ये डिवाइस ऑन नहीं हो रहा, तो उसे पीसी से ज़रूर आप कनेक्ट करके देखिए। पीसी से कनेक्ट कीजिएगा तो आपका देखिएगा डिवाइस मैनेजर में पोर्ट पकड़ेगा, ठीक है, यानी आपका डिवाइस बताएगा कि वो ऑन है। आप चेक कर लीजिएगा वहाँ से। अगर वहाँ भी समझ में नहीं आता तो आप, अगर आपके पास कोई स्क्रैप एलसीडी है तो उसे भी लगा के देख सकते हैं, उससे अगर पता चल जाएगा टूटा जो भी है, आपका लाइट तो कम से कम आएगा। ये सब तरीका होता है चेक करने का, हालांकि बहुत कुछ है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं और भी वीडियो इस पर बनाऊंगा।
अगर मेरे पास कोई फ़ोन आता है जो कि पूरा वाटर डैमेज हो तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए दोस्तों कि मैं वीडियो बना सकूँ। हालांकि टाइम कम के कारण दोस्तों मैं बहुत ही मतलब जो हार्डवेयर का जो होता है, अभी मानिए कि आजकल का ऐसा सिचुएशन है, कस्टमर बैठा रह रहा है, उस टाइम आपको बनाना पड़ेगा, कस्टमर जाने नहीं मांगता, टाइम देने नहीं मांगता है, पता नहीं क्यों। खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, thanks for watching RoSe TeCh.